हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपके साथ Printed Frock Suit का एक बहुत प्यारा सा design शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने फ्लोरल प्रिंटेड शर्ट ली है और जिगजैग प्रिंट का बॉटम लिया है। साथ ही गले का पैच बनाने के लिए मैंने चिकन का क्रीम कलर का ये फैब्रिक लिया है और इसके ऊपर लगाने के लिए मैंने लाइट और डार्क ग्रीन कलर के कॉम्बिनेशन की ये Lace खरीदी है। तो चलिए इस design को बनाना शुरू करते हैं और सबसे पहले हम रेडी करेंगे गले का पैच। गले का पैच बनाने के लिए मैंने चिकन का फैब्रिक लिया है थोड़ा सा, जिसकी चौड़ाई है साढ़े छः इंच और लंबाई है चौदह इंच। इसकी लंबाई के ही साइज़ का हम Lace का टुकड़ा भी काट लेंगे। और अब मुझे इस Lace के साइड में जो एज लगी हुई है इसे यूज़ नहीं करना design में, तो मैं इसे काट के अलग कर दूंगी। आप अपनी पसंद की कोई भी Lace यहाँ पर ले सकते हैं और अगर आपके पास Lace ना हो ना तो बॉटम वाले कपड़े की आप पट्टी भी इसके बीचों बीच लगा सकते हैं और पट्टी के ऊपर आप बटन्स भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये Lace पेस्टिंग वाली Lace है, इसके पीछे ना ग्लू लगी हुई है जो कि प्रेस की मदद से इजीली कपड़े पर चिपक जाती है। तो मैंने प्रेस की मदद से बिल्कुल सेंटर में इस Lace को इस तरह चिपका दिया है। अब मैंने बॉटम के कपड़े में से 2.5 इंच चौड़ी एक पट्टी काट ली है और इस तरीके से हम इसको पैच के तीनों तरफ अटैच करेंगे। ये देखिए, अब सीधा करने के बाद मुझे पट्टी थोड़ी ज़्यादा चौड़ी लग रही थी तो मैंने तकरीबन आधा इंच कपड़ा इसमें से काट दिया। अब इस पट्टी को हम इस तरह फोल्ड करेंगे और पाइपिंग बनाएंगे हम यहाँ पर। आप चाहे तो ये पट्टी थोड़ी ज़्यादा चौड़ी भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे तकरीबन आधा इंच से थोड़ी कम चौड़ी ही चाहिए थी। तो इस पैच के दोनों तरफ मैंने पाइपिंग बना दी है और अब हम नीचे की तरफ भी पाइपिंग बना लेंगे। तो नीचे की तरफ पाइपिंग बनाने के लिए मैंने इस तरीके से कपड़े को रखा है, साइड से मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा रखा है और एक सीधी सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि मैं पट्टी को किस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। ये देखिए, पट्टी को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और नीचे की तरफ भी मैंने पाइपिंग बना दी है। दूसरी किनारे से भी हम इस तरह बिल्कुल सफाई से पट्टी को फोल्ड करेंगे और अच्छे से सिलाई लगा देंगे यहाँ पर भी। अब कुर्ती के बिल्कुल सेंटर में हम इस पैच को रखेंगे और तीनों तरफ इस तरह सिलाई लगा देंगे। अगर आप सिलाई में बिगिनर हैं तो पहले पिंस ज़रूर लगा लीजिएगा ताकि ये पैच सेंटर से बिल्कुल भी ना हिले। ये पैच मैं कुर्ती के योक पर बना रही हूँ क्योंकि मैं ये design Frock Suit के लिए बना रही हूँ। तो एक बार योक का design मैं रेडी करूँगी और उसके बाद मैं नीचे स्कर्ट वाला पार्ट भी रेडी कर दूँगी। ये देखिए, इस तरीके से मैंने पैच को यहाँ पर अटैच कर दिया है और पैच अटैच होने के बाद ये योक वाला हिस्सा कुछ ऐसा दिख रहा है। अब इसके ऊपर आप कोई भी बेसिक नेक की शेप बना सकते हैं। मैंने गोल गले की शेप बनाई है और इसके ऊपर पाइपिंग भी कर दी है। अब हम बाजू का design बनाएंगे। तो बाजू का design बनाने के लिए भी मैं इस Lace की एजेस को काट के अलग कर लूँगी और बाजू पर मैं इतनी चौड़ी Lace यूज़ नहीं करूँगी तो इस Lace को भी मैं बीच में से काट के अलग कर लूँगी। ये देखिए, अब इस कुर्ती के ऊपर आप अपनी पसंद की कोई भी Lace लगा सकते हैं। अपनी कुर्ती के प्रिंट के हिसाब से मिक्स एंड मैच करके भी आप लेसेस का यूज़ कर सकते हैं। तो बीच में से मैंने Lace को काट दिया है और बाजू के आगे अब मैं इस तरह से तकरीबन 2.5 इंच चौड़ी पट्टी को अटैच कर दूंगी। बॉटम के फैब्रिक वाली पट्टी मैंने इसके आगे अटैच की है और इस तरीके से फोल्ड करके मैंने इसके आगे बढ़ा के एक पट्टी लगाई है, जिससे कि बाजू की लंबाई भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। अब इस तरह से इस पट्टी को अटैच करने के बाद हम इसके ऊपर Lace लगाएंगे। ये देखिए, पट्टी के बिल्कुल साथ साथ ऊपर की तरफ हम Lace को अटैच कर देंगे। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये पेस्टिंग वाली Lace है, तो बहुत फिनिशिंग से ये अटैच हो जाएगी प्रेस की मदद से। ऐसे लगेगा जैसे एम्ब्रॉयडरी ही की हुई है। अब साथ ही हम इसकी किनारी पर एक और सिलाई लगा देंगे। अब आप चाहें तो इसकी किनारी पर कोई पाइपिंग भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ा ज़्यादा इसमें टेक्सचर्स ऐड करने हैं तो। तो ये देखिए, बाजू का हमारा ये design भी बनकर रेडी हो गया है। और मेरे हिसाब से इस तरह के design गर्मियों के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहते हैं, बहुत ही Simple और सुंदर लगते हैं पहने हुए। पहनने के बाद इस कुर्ती की लुक कुछ ऐसी आ रही है। कितना Simple और सोबर सा हमारा ये design बनकर तैयार हुआ है। आप भी इस design को अपनी Printed Kurti पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये design कैसा लगा। और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल Knotty Stitches को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching. Bye bye.